एक बार एक टीचर ने अपने स्टूडेंट से क्लास में पूछा कि मान लो तुम्हारे 95 परसेंट मार्क्स आ जाएँ तो तुम खुश हो जाओगे? तो सारे बच्चे चिल्लाकर कहने लगे हाँ 95 परसेंट तो बहुत अच्छे होते हैं, हम बहुत खुश हो जाएँगे। फिर उसी टीचर ने कहा कि मान लो कि तुम्हारे 95 परसेंट मार्क्स आ जाते और बाकी सारे बच्चों के 96, 97, 98 परसेंट मार्क्स आते तो क्या तुम खुश हो जाओगे? तब किसी ने नहीं कहा कि हाँ हम खुश हो जाएँगे। टीचर ने कुछ सोचते हुए फिर से पूछा, मान लो तुम्हारे मैथ्स में सिक्सटी परसेंट मार्क्स आ जाएँ तो तुम खुश हो जाओगे? तो बच्चे कहते नहीं नहीं सिक्सटी परसेंट तो बहुत कम होते हैं, सिक्सटी परसेंट में कैसे खुश होंगे? तो टीचर ने कहा कि मान लो तुम्हारे सिक्सटी हैं लेकिन बाकी बच्चों के फोर्टी, फिफ्टी, फिफ्टी फाइव हैं तो तुम खुश हो जाओगे? तो बच्चे कहते हैं हाँ फिर तो खुश हो जाएँगे। टीचर ने उन्हें समझाया कि अक्सर हम अपनी सक्सेस को और अपनी खुशियों को दूसरों से जोड़कर देखते हैं, उनसे कंपेयर करते हैं, उनसे कंपटीशन करते हैं और जब हम उनसे थोड़ा आगे निकल जाते हैं तो हम सोचते हैं कि यस वी आर सक्सेसफुल, और अगर हम पीछे रह जाते हैं तो we feel defeated and sad, हारा हुआ और दुखी महसूस करते हैं। लेकिन असल में ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें सोचना चाहिए कि मुझे क्या चाहिए, मैं किस में खुश होऊँगा और मेरे लिए सक्सेस की क्या मायने हैं और उसके हिसाब से मुझे मेहनत करनी चाहिए। इस चीज़ का ध्यान बिल्कुल नहीं रखना चाहिए कि कौन मेरे से एक कदम आगे है और कौन मेरे से दो कदम पीछे। Just focus on your own goals.